लखनव सूपर जाइंट्स आईपेल की नई टीम गुज्राट टाइटन से साथ ये टीम भी आईपेल सीजन 15 से अपना डेब्यू करने को तैयार है टोनमेंट चुरू होने से पहले लखनव फ्रेंच्राइज ने आउक्षन टेबल पर बढ़िया प्रेदिशन किया आउक्षन टेबल पर की गई खरीदारी के चलते क्रिकेट पंडितों ने लखनव सूपर जाइंट्स को खूब सराहा लखनव ने गौतम गंभीर को अपना वेंटोर बनाया है और आउक्षन में बहतरीन खिलाडियों को चुनने के पीछे मुख्य हीरो वही थे गंभीर के साथ टीम के हेड कोच एंडी फ्लार और असिस्टेंट कोच विजय धहिया है लखनव फ्रेंचाइज ने स्टार बल्लेबास केल राहूल को अपना कप्तान बनाया है मेगा उक्षन से पहले फ्रेंचाइज ने केल राहूल, रवी बिश्नोई और मारका स्टॉइनिस को साइन किया था राहूल को लखनव ने 17 करोड की बड़ी रकम में साइन किया और वो इस सीजन के सबसे महेंगे खिलाडी भी है आईपेल 2022 के मेगा उक्षन में लखनव ने 30 गेंदवाज आवेश खान पर सबसे जादा 10 करोड रुपे खर्च किये आवेश पिछले सीजन दिली क्यापिटल्स का हिस्सा थे उन्होंने आईपेल 2021 में दिली के लिए 24 विकेट जटके थे लखनव ने जेसन होलडर पर 8.75 करोड और कुनाल पांडिया पर 8.25 खर्च कर दिये जबकि कुईंटन डिकॉक के रूप में टीम ने एक विकेट की पर बल्लेबास भी साइन किया ये तो हो गई लखनव के मेगा उक्षन की बात अब हम आपको बताएंगे कि लखनव सूपर जाइंट्स ने जो टीम चुनी है वो कितनी मजबूत है टीम की कमजोरी क्या है कौन से खिलाड़ी पर सबकी निगाहे होंगी और डेब्यू सीजन में इनका प्रदेशन कैसा हो सकता है लेकिन उससे बहले बात कर लेते हैं गेमजी आप की गेमजी आप का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दिया है उस पर क्लिक कीजे आप डाउनलोड कीजी और कॉंटेस्ट में पाटिस्पेट कीजे गेमजी बहुत काम का और कमाल का आप है और हर रोज पाच करोट जीतने का मौका है साथ ही अगर आप फर्स टाइम डिपोजिट करते हैं तो आपको सो परसेंट का बोनस भी मिलेगा और इतना ही नहीं आप गेम के सेकिंड पार्ट में भी पाटिस्पेट कर सकते हैं लगनाव जॉयंट्स के फुल स्कॉर्ड की बात करते हैं बल्लेबास, मनीश पांडे, एविन लुइस, मनन मोरा ओल रॉंडर, मार्कस टॉइनिस, जेसन होल्डर, काइल मेयर, दीपक हुड़ा, कुनाल पांदिया इंगलन की पेसर, मार्क वूट चोट की वज़े से पूरे सीजन नहीं खेल पाएंगे रिपोर्ट्स हैं कि उनकी जगह जिंबावे के बलेसिंग मुजर्बानी टीम से जुड़ेंगे मजबूती, लखनाव सूपर जायंट्स की टीम काफी बैलेंस नजर आती है इसकी वज़े है टीम में कई ओल राउंडर्स का होना, टीट्वेंटी के ऐसा फॉर्मेट है जहां किसी भी देन किसी भी गेंदबाज की पिटाई हो सकती है ऐसे में अगर आप 4-5 ओल राउंडर्स के साथ उतरते हैं तो टीम ना सिर्फ कागस पर बलके मैदान पर भी काफी मजबूत नजर आती है ओल राउंडर्स के होने से टीम को बल्लेवाजी और गेंदबाजी में गहराई दिखते हैं टीट्वेंटी फॉर्मेट में बहुत सारे ओल राउंडर्स का विकल्प होना टीम के लिए लगजरी है लखनाओ में जेसन होल्डर और मार्कस टॉइनिस के रूप में दुशानदार विदेशी ओल राउंडर्स मौजूद हैं जिनने टीट्वेंटी फॉर्मेट का खूब अनुभव है इंडियन आल राउंडर में टीम के बास कुनाल पांडिया, कृष्णपा गौतम और दीपा खुड़ा मौजूद है इसके रावा आयूश बदोनी और करेंट चर्मा के रूप में दो यूवा ओल राउंडर भी हैं जिनने मौका दिया जा सकता है वेस्ट इंडीज की कायल मेर्स को लखना उन्हें बेस प्राइस में खरीदा है मेर्स भी बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी को आप्शन देते हैं कमजोरी लखना सूपर जाइंट्स में तीन सबसे बड़ी कमजोरिया नजर आती है हम एक एक करके तीनों पर चल्चा करेंगे पहली और बड़ी कमजोरी ये है कि टीम के पास गेंदबाजी में जादा अनुभव नहीं है प्रूवन पेसर के रूप में सिर्फ आवेश खान नजर आते हैं आवेश ने पिछले सीजन बड़िया प्रेदर्शन किया था लेकिन इस बात की क्या ग्यारेंटी है कि वो इस सीजन भी उसी रिदम में होंगे आवेश का पफेक्ट रिप्लेस्मेंट होना चाहिए था मार्क वोट के ना होने से भी टीम को जटका लगा है दुश्मन चमीरा के रूप में टीम के पास एक और 30 गेंदबास है लेकिन उन्हें हर मैच में मौका मिलना मुश्किल है ऐसे में टीम जेसन होल्डर पर बहुत निर्भर दिख रही है टीम में 30 गेंदबास के रूप में अंकित राजपूत भी है लेकिन वो आखरी बार IPL 2020 में खेलते दिखे थे वहाँ भी उनकी खूब पिटाई हुई थी ऐसे में टीम की मजबूती के साथ मजबूरी भी ओल्राउंडर्स हो जाते हैं लखनव सूपर जाइंट्स को हर मैच में अपने ओल्राउंडर्स पर निर्भर रहना होगा लखनव के दूसरी बड़ी चिंता है टीम में अनुभवी स्पिनर्स का ना होना कुनाल पांडिया पार्ट टाइमर है वो एक ऐसे गेंदवाज हैं जिने कप्तान की जरूरत होती है वरना औसा दिखते हैं रोहित जैसे कप्तान ही उनसे अच्छी गेंदवाजी करा सकते हैं युवास स्पिनर रवी बिश्णोई ने अच्छा किया है लेकिन इनके अलावा कौन बिश्णोई के साथ एक और अनुभवी लेग स्पिन गेंदवाज पर पैसा खर्च किया जा सकता था लखनाव की तीसरे चिंदा टीम की कप्तानी नजर आती है केल राहूल ने दो सीजन पंजाब किंग्स की कप्तानी की है नतीज़ा सब के सामने है कप्तानी के दवाव में उनका स्ट्राइक रेट काफी गिल जाता है और उनकी कप्तानी भी बहुत खास नहीं है वो अभी सीखी रहे हैं और कब तक सीखेंगे कुछ कहा नहीं जा सकता कप्तान केल राहूल और बल्ले बास केल राहूल में बहुत परक है लगनव सूपर जाइंट स्प्लेंग इलेवन, ओपनिंग में कुिंटन डिकॉक और केल राहुल के रूप में टीम के पास शांदार सलामी बल्लेबाज मौजूद है तीसरे नमबर पर मनीश पांडे है, जिन पर बड़ी पारी खेलने और स्ट्वाइक रोटेशन की जिम्मेदारी होगी चौते नमबर पर मारका स्टॉइनिस खेल सकते हैं, वैसे ही इस बात पर भी निर्भर करेगा कि टीम मानेज में स्टॉइनिस को फिनिशर की भूमी का देगा या फिर उन्हें ऊपर भीजा जाएगा अलाकि हमारी माने तो स्टॉइनिस के लिए नमबर चार पोजीशन बढ़िया नजर आती है पाचवे नमबर पर दीपक हुडा जबकि छटे नमबर पर जेसन होल्डर साथवे नमबर पर कुनाल पांट्या के रूप में एक और ओल रॉंडर जबकि आटवे नमबर पर रवी बिश्णो ही खेलेंगे नौवे नमबर पर आवेश खान और दसवे नमबर पर अंकित राजपूर तेज गेंदबास दुश्मन चमीरा ग्यारवे खिलाडी हो सकते हैं तो ये था लखनो का टीम प्रिव्यू और आपके लिए ज़रूरी बात ये है कि IPL जल्द ही शुरू होने वाला है और ललन टॉप स्पोर्स की कपवेज भी IPL में आपको वहाँ मैप से पहले और बात का पूरा हाल मिलेगा तो हमारे साथ जुड़ना न भूले तो इस वीडियो पर बस इतना ही इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है अविनाश ने मैं हूँ गरिमा स्पोर्स जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए ललन टॉप स्पोर्स शुक्रिया